हिमाचल प्रदेश में लंबे इंतजार के बाद प्रदेश के उचाई वाले खेतर बर्फ की सफेद चादर से ढख गए हैं. प्रदेश के कई उचाई वाले इलाकों में 14 सेंटी मिटर से 42 सेंटी मिटर तक बर्फ बारी दर्स की गई ही गई है. हालांकि शुक्रवार को राजधानी शिमला समेट अधिकांश क्षेत्रों में मौसम साफ बना हुआ है और धूप खिली है लेकिन मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से आगामी तीन फरवरी की देर रात से प्रदेश में पर फिर मौसम करवट लेगा डॉट जिसका असर चार फरवरी तक एक बार फिर से बारिश बर्फ बारी देखने के लिए मिल सकती है आफ को फोल दर्ष ही गई भी 24 घंटों में किनवार में भी हलकी र्फवरी कोड की गई है जो गलपा में 8 cm की सपार की गई थी कुलों की बात करें द देखिए कोठी में 35 cm मनाली में 30 cm की सपार कोड करें तो रहां तकरीब आवेज 15 से 18 cm की गई है जो महाई स्टेशन है और बारिश की बात करें देखिए पिछे 24 गंटों में मौडरेट रेनफॉल होई है जिसमें की जो कांगरा में रोटा सूरिया में 58 mm के आसपर बारिश कोड़ की गई थी मंडी इसलापड में 45 mm के आसपर की गई थी और साथ में देखिए पिछेक शेत्रवी जैसे पालमपू है कांगरा है सोलन ने वहां पोला विष्ट्री भी दज की गई थी इसी दोरान और अगामी पांच शे दिनों की बात करें देखिए आज दो तरीकों प्रदेश में मौसम मुखेता साफ रहेगा फिर कल तीन तरीक की इवनिंग और या राज से एक डबूडी प्रदेश को करेंगा और इसके एफेक्ट से देखिए तीन तरीकी राथ से और चार तरीकों पूरे पदेश में ही बारिश के साथ साथ जो हमारे जो हाइस के डिस्टिक है वहां स्नोफल होने की सबावना बनी रहेगी इसी दोरान देखिए जो अलर्ट के तौर पर देखिए जो जो हमा आएगी वेदर में वाज शे तरीक को मान सकते कि एक दूस्तानों में हल्की बारिश हो सकती है फिर साथ तरीक से जो मौसम में पदेश मुखेता साफ बना रहेगा और देखिए जो पीछे चापश गिंटर में जो एक्टिविटी होई है स्नोफल और रेंफॉल की इसके चल पॉकिट्स में सुबा के टाइम में फाग होने की सवाना बनी रहेगी